नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul Classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं क्लास 10th के लिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यावन, एक से लेकर एक सौ पचास तक आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं। एक सौ इक्यावन नंबर, कॉट ए बराबर जीरो, तो ए का मान क्या होगा? तो कॉट ए बराबर जीरो कितना का मान होता है? तो नब्बे डिग्री का। तो आंसर हो गया आपका डी नंबर। तीन टेन थीटा बराबर रूट सत्ताईस, देखिए तीन हो गया, और इधर आपका ये टेन थीटा हो गया, और सत्ताईस के फैक्टर करेंगे तो तीन गुणे तीन गुणे तीन, तो तीन रूट तीन होगा, यानी कि तीन से तीन कट गया, तो टेन थीटा बराबर रूट थ्री, रूट थ्री कितना का मान होता है? तो साठ डिग्री का आंसर हो गया साठ डिग्री। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है टेन थीटा बराबर रूट थ्री, तो रूट थ्री कितने डिग्री का मान होता है जी? तो साठ डिग्री, आंसर हो गया साठ। एक, एक किसके बराबर होता है जी? तो कॉस नब्बे टेन पैंतालीस, तो टेन पैंतालीस के मान होता है एक, तो सी नंबर आंसर। ये दो इधर से है, माने दो से भाग देंगे तो बटा दो हो जाएगा, तो रूट तीन बटा दो कॉस में कितने के मान होता है जी? तीस डिग्री का आंसर हो गया आपका तीस डिग्री। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कोसेक ए बराबर दो, तो सेक बराबर क्या मान होगा? कोसेक ए बराबर दो देखेंगे कितना का मान है जी, तो ये मान है आपका तीस डिग्री का, तो इसमें ए का मान आ गया तीस डिग्री, यहाँ भी तीस रख देंगे तो दो बटा रूट तीन होता है, तो आंसर हो जाएगा डी नंबर। साइन स्क्वायर पैंतालीस, साइन पैंतालीस के मान एक बटा रूट दो स्क्वायर करेंगे तो एक बटा दो आंसर हो जाएगा। अल्फा का मान हो जाएगा पैंतालीस डिग्री, तो टेन पैंतालीस का मान एक होता है, टेन पैंतालीस का मान एक, आंसर हो गया डी नंबर। अब देखिए एक सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन क्या है, चार थीटा बराबर एक सौ बीस, तो थीटा का मान जो हो जाएगा हमारा यहाँ पर चार से भाग देंगे तो तीस डिग्री, यहाँ पर थीटा की जगह तीस रखेंगे तो हो जाएगा साठ डिग्री, तो कॉस साठ के मान होता है एक बटा दो, तो बी नंबर आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कॉस तीस का मान किसके बराबर होगा? इसमें से कॉस तीस का मान किसके बराबर होगा? कॉस तीस का मान होता है रूट थ्री बटा दो, देखिए दो है और टेन साठ के मान रूट थ्री, तो रूट थ्री बटा दो, तो सी नंबर आंसर। अब देखिए अगला क्वेश्चन है टेन बयालीस, तो टेन बयालीस किसके बराबर होगा आपको बताना है। कॉस अड़तालीस ये तो आएगा ही नहीं, ये है साइन अड़तालीस बटा कॉस अड़तालीस, तो ये तो साइन को बदलेंगे कॉस में हो जाएगा, ये भी नहीं होगा। कॉट बयालीस ये तो होगा ही नहीं, तो देखिए कॉस अड़तालीस इसको लिखेंगे हम कॉस नब्बे माइनस बयालीस, तो हो जाएगा Sine theta बराबर रूट थ्री बटा दो, ये तो साठ डिग्री का मान होता है साइन में, तो थीटा का मान हो जाएगा साठ डिग्री। एक बटा दो टेन पैंतालीस डिग्री, टेन पैंतालीस का मान होता है एक, यानी कि एक बटा दो। तो इसमें देखेंगे एक बटा दो किसका मान होता है, तो साइन तीस डिग्री का मान होता है। आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए, रूट थ्री बटा दो किसके बराबर होगा मान, तो रूट थ्री बटा दो जो है साइन साठ डिग्री का मान होता है, आंसर हो जाएगा बी नंबर। साइन थीटा बराबर एक बटा रूट दो पैंतालीस डिग्री का मान है, आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर। साइन थीटा बराबर चार बटा सात, तो cos theta into sec theta cot theta into tan theta के मान निकालना है। Cot theta into tan theta one होता है, तो ऐसे ही वन हो गया, ये भी आपका वन होता है तो वन वन टू हो गया, मान रखना ही नहीं है, ऐसा ही आंसर हो गया आपका दो नंबर। बिना मान रखे इसको जो है आप बना सकते हैं, फार्मूला सही हो गया, दो आंसर हो गया आपका ये। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉस थीटा बराबर ए बटा बी है, तो sine theta into cot theta, cot theta बराबर होता है कॉस बटा साइन, कॉस बटा साइन, तो साइन से साइन कट जाएगा, तो आपका इसमें बच गया कॉस थीटा। यहाँ पर हम कोसेक थीटा को लिखेंगे वन बटा साइन थीटा और साइन बटा कॉस, तो साइन से साइन जो है आपका कट जाएगा, बचेगा यहाँ पर वन बटा कॉस थीटा, ठीक है। तो हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा और बाटा cos theta, cos square theta plus one और बाटा में हो जाएगा यहाँ पर आपका कॉस थीटा। यहाँ पर हम मान अब रखेंगे, कॉस स्क्वायर थीटा का मान यहाँ रख देंगे बाटा कॉस थीटा, तो ये आपका आ जाएगा A square plus B square बटा ए बी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़सठ क्या है, tan theta one by root three, one by root three जो है मान होता है आपका तीस डिग्री का, तो आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर। अब क्वेश्चन है आपका साइन थीटा बराबर एक बटा दो, तो कॉस थीटा का मान क्या होगा, तो ये मान है तीस डिग्री का, तो कॉस में तीस डिग्री का मान कितना होता है रूट थ्री बटा दो, आंसर हो गया आपका रूट थ्री बटा दो। Cos theta plus sec theta का मान है थ्री बटा रूट दो, तो cos square theta plus sec square theta बराबर क्या होगा, ये आपका क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए cos theta plus sec theta है, तो कॉस थीटा को हम लिख सकते हैं सेक थीटा को वन बटा कॉस थीटा, तो हो जाएगा ये कॉस स्क्वायर थीटा प्लस हो जाएगा वन, और बटा में कॉस थीटा है, बटा हो जाएगा यहाँ पर आपका कॉस थीटा बराबर रूट थ्री बटा दो, रूट थ्री बटा दो। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, फैक्टर करेंगे, फिर कॉस थीटा का मान निकलेगा, उसके बाद इसको जो है हम बनाएंगे, आंसर आएगा आपका पाँच बटा दो। ये आपको मैं इसका दूसरा ट्रिक बताता हूँ कैसे बनाइएगा। इसका फॉर्मूला आप लिख सकते हैं A square plus B square, तो लिखेंगे यहाँ पे आप cos theta plus sec theta के होल स्क्वायर, ठीक है। और उसके बाद मतलब कि ए प्लस बी के होल स्क्वायर होता है ना, A square plus B square plus two A B, तो माइनस टू ए बी, तो टू और cos theta into sec theta लिखेंगे तो cos theta into sec theta one होता है, तो यहाँ पर आपका बच जाएगा खाली दो और इसका मान यहाँ पर रख देंगे थ्री बटा रूट दो, थ्री बटा रूट दो के स्क्वायर है तो स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा तीन तरीका नौ आ रूट है इस पर तो दो हो जाएगा और इधर हो जाएगा माइनस दो। अब एलसीएम ले लेंगे तो नौ माइनस चार अब बटा दो तो पाँच बटा दो, तो इसका आंसर हो गया आपका पाँच बटा दो यानी कि सी नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, कॉट थीटा बराबर आठ बटा पंद्रह है, कॉट थीटा बराबर आठ बटा पंद्रह है तो सेक थीटा के मान बताइए। अगर आप इस तरह से बनाना चाहते हैं, जैसे कि इसका फॉर्मूला होता है बी बटा पी, तो एच निकाल लेंगे, एच निकालेंगे तो सत्रह आ जाएगा, तो सेक थीटा बराबर एच बटा बी यानी कि आंसर हो जाएगा आपका सत्रह बटा आठ, यानी कि आंसर हो गया सी नंबर। अब अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, टेन थीटा बराबर एक बटा रूट थ्री, एक बटा रूट थ्री टेन में कितने के मान है जी, एक बटा रूट थ्री जो मान है आपका तीस डिग्री का है, तो साइन तीस का मान कितना हो जाएगा एक बटा दो आंसर। कॉस थीटा बराबर एक बटा दो साठ डिग्री का मान है, तो आंसर हो गया आपका साठ डिग्री। कॉस ए बराबर चार बटा पाँच, तो कोसेक ए का मान बताइए। तो यहाँ पर हम पी निकालेंगे तो आ जाएगा तीन, पी का मान तीन आ गया तो तीन बटा पाँच आंसर हो जाएगा, तीन बटा पाँच, यानी कोसेक ए है तो पाँच बटा तीन आंसर हो गया आपका पाँच बटा तीन। पच्चीस क्वेश्चन और बच गया है आपका, अगले वीडियो में बताएंगे। एक से पचहत्तर के बाद जो क्वेश्चन है दो सौ तक अगले वीडियो में आपको बताएंगे।